Hello everyone, my name is Rupam Kumar, welcome to my YouTube channel. तो क्या है ना, आज कुछ ब्लॉग मतलब कुछ ब्लॉग वगैरह है नहीं ब्लॉग के लिए। आज है कि मतलब मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बनाया था कि MBA में क्या पढ़ाया जाता है, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड सेम का मैंने ऑलरेडी बनाया था, वो मार्केटिंग के लिए बनाया था। तो ठीक वही मतलब सेम मैं आज भी थर्ड सेम में क्या पढ़ाया जाता है मार्केटिंग में मैं वो बताऊंगा, MBA में या फिर PGDM जो भी बोलो, बट मैं ये ITM के हिसाब से बता रहा हूँ, लेकिन मोर और लेस हर एक MBA college में ऐसा ही रहता है, ठीक है। तो क्या है, थर्ड सेम में क्या पढ़ाया जाता है मार्केटिंग में, और बाकी अगर तुम लोगों को किसी एचआर फाइनेंस वगैरह चाहिए तो बता देना, मैं वो भी बता दूंगा, कमेंट में बता देना, मैं ट्राई करूँगा करने की, ठीक है। तो अभी क्या है, थर्ड सेम MBA या फिर PGDM marketing में क्या पढ़ाया जाता है मैं वो बताता हूँ। तो हम लोग का क्या होता है, जैसे first second sem third sem में थर्ड सेम में अप्रॉक्स फोर टू फाइव पेपर सबके लिए सेम होता है, ठीक है। बहुत सारे पेपर है ना, इसे लिख के रखा मैंने। तो फर्स्ट है स्ट्रेटेजिक, नाम ही नहीं आता, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट। अब ये क्या होता है, जैसे कि स्ट्रेटेजी तो सबके लिए ज़रूरी है, क्योंकि तुम ऑर्गेनाइजर ऑर्गेनाइजेशन हो गया जो भी है, बिजनेस इस्टेब्लिश करना चाहते हो तो सबके लिए फर्स्ट स्ट्रेटेजी बनाना ही होगा कि कैसे करेंगे, फिर वो इम्प्लीमेंट करना होगा। तो ये कैसे मैनेज करेंगे, कौन सी रूल बनाएंगे, स्ट्रेटेजी बनाएंगे कि बिजनेस ग्रो करे, तो वो सब ना इस पेपर में आता है। और ये पेपर मैं बताऊंगा, ऐसे तीन चार पेपर है जो सबके लिए सेम है। मार्केटिंग हो गया तुम्हारा, डिजिटल मार्केटिंग, एचआर, जो भी है सबके लिए सेम है। फिर नेक्स्ट आया business ethics and corporate governance. ये भी क्या इथिक्स सबको पता है, मॉरल मतलब क्या राइट है क्या गलत है। कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब कि जो एक ऑर्गेनाइजेशन को रन करता है वो लोग का क्या रूल होना चाहिए। बिजनेस अगर तुम किसी कंपनी में एम्प्लॉय हो तो तुम्हारे लिए इथिक्स क्या होना चाहिए, मॉरल क्या होना चाहिए, मतलब कि तुम ऑर्गेनाइजेशन में कैसे रहोगे। ऐसा तो नहीं कि तुम जाके बड़े जो तुम्हारे अपर लेवल के लोग हैं उसके साथ दोस्ती जैसा बात करोगे, या फिर तुम किसी इन्फॉर्मेशन को पास करोगे, किसी की सैलरी के बारे में पूछ लोगे। तो ये सब इथिक्स में आता है कि कौन क्या गलत है क्या सही है, ये सब इसमें पढ़ाया जाता है। फिर आता एक आता है सीआरएम करके। सीआरएम मतलब कॉम्प्रहेंसिव रिव्यू मॉडल। उसमें कुछ नहीं रहता, मतलब कॉम्प्रहेंसिव रिव्यू मॉडल मतलब जो फर्स्ट और सेकंड सेम में पढ़ाया गया था ना ओवरऑल मार्केटिंग के बारे में या फिर मैनेजमेंट के बारे में, वो सब मिला जुला के एक पेपर बना दिया, कुछ नहीं उसमें, वही है। फिर फोर्थ आया पीआरएम मतलब प्लेसमेंट रेडीनेस मॉडल। उसमें ना वही आता है क्वांट, मैंने बोला था क्वांट और वर्बल एबिलिटी, मतलब जैसे कि तुम्हारा वो हो गया ना प्रॉफिट लॉस जो भी मैथमेटिक्स में है, और वर्बल एबिलिटी में वही सिनोनिम एंटोनिम्स फिर करेक्ट सेंटेंस वो सब जो आता है ना, वो सब एग्ज़ाम में क्या कहते हैं, जब तुम किसी कंपनी के लिए इंटरव्यू देने जाओगे उससे पहले ये सब एग्ज़ाम टेस्ट लिया जाता है, तो इसको प्रिपेयर करने के लिए ऐसे बनाया जाता है। एक और एक लास्ट है जो मतलब सबके लिए कम कॉमन है, वो है कॉर्पोरेट ट्रांजिशन मॉडल। वो भी वही है, पर्सनल ग्रूमिंग हो गया, ये बियर्ड वगैरह कैसे रखना है, रेज्यूमे कैसे बनाना है, इंटरव्यू देने के टाइम कैसे शक्ल बना के जाना है, स्टाइल नहीं करना है, ये पूरा जीरो करके टकला बन के जाना है, तो ये सब करा जाता है। तो ये हो गया सबके लिए कॉमन। अब प्रॉपर मार्केटिंग के लिए जो सब्जेक्ट है ना, टोटल फाइव सब्जेक्ट है। फर्स्ट है रूरल मार्केटिंग, जो गांव में कैसे मार्केटिंग करा जाता है, रूरल मतलब तो समझ ही गए वो। नेक्स्ट है मार्केटिंग एनालिटिक्स, वो बहुत सही है क्योंकि आजकल मार्केटिंग में मार्केटिंग में एनालिटिक्स बहुत यूज़ हो गया, जैसे कि आर मॉडल हो गया, टैबलो हो गया, फिर तुम्हारा एक्सेल, फिर जो भी है टूल्स वगैरह जो भी एनालिसिस करने के लिए होता है ना, पावर बीआई हो गया, ये सब टूल्स ना मार्केटिंग को एनालाइज करने के लिए कैसे यूज़ करते हैं, क्या बेनिफिट है, वो सब इसमें पढ़ाया जाता है। थर्ड है B to B marketing. B to B marketing मतलब बिजनेस टू बिजनेस मार्केटिंग, जिसमें तुम कि तो सपोज तुम्हारा एक बिजनेस है और एक सेकेंड पर्सन का भी बिजनेस है, तो उसके साथ कैसे डील करोगे, कैसे मार्केटिंग करोगे, वो सब यहाँ पे पढ़ाया जाता है। फॉर एग्जांपल सपोज आपका रॉ मटेरियल है और एक पर्सन ऐसी रॉ मटेरियल यूज़ करके कुछ प्रोडक्ट बनाता है, तो उसके साथ कैसे डील करेंगे कि सर मेरा भी प्रोडक्ट ले लियो और बना लियो, मतलब मेरा रॉ मटेरियल यूज़ करो, आप भी बना लो प्रोडक्ट हमारे से यूज़ करके, तो कैसे मार्केटिंग करेंगे खुद को बी टू बी में, ये पढ़ा जाता है। उसके बाद फोर्थ आता है सप्लाई चेन मैनेजमेंट। अब इसमें क्या होता है कि जैसे प्रोडक्ट हो गया, वो वेयर हाउसिंग कैसे करेंगे, कितनी लॉजिस्टिक जैसे बोलते हैं ना कि कितनी प्रोडक्ट हम लोगों को अभी भेजना है, कितनी वेयर हाउस करके रखना है स्टोर करके, कितनी ऑर्डर करना है, कैसा ऑर्डर करना है, कैसे करना है, तो ये सब। और लास्ट है सर्विस मार्केटिंग। जैसे प्रोडक्ट का मार्केटिंग होता है, जैसे प्रोडक्ट सपोज कुछ भी मान लो, जो भी मान लो, ये नारियल का तेल है, ये प्रोडक्ट हो गया। लेकिन सर्विस में क्या होता है, जैसे कि एयरपोर्ट में मतलब एयरलाइंस में जो एयर होस्टेस वगैरह, फ्लाइट के ऊपर जो सर्विस देते हैं हम लोगों को, फिर हॉस्पिटल में जो लोग सर्विस देते हैं, ये सब सपोज कि तुम्हारा ऑर्गेनाइजेशन जैसा है कि तुम्हारा सर्विस का मतलब सपोज तुम किसी को मेडिकल हेल्थ केयर मतलब मेडिकल सर्विस प्रोवाइड करते हो, तो वो सर्विस कैसे मैनेज करोगे, ये सब सर्विस मार्केटिंग में आता है। तो थक गया मैं, पढ़ता तो कुछ भी नहीं हूँ, एग्जाम के दिन पढ़ के जाता हूँ, कल भी एग्जाम है, कोई दिक्कत नहीं। तो वही है, मिला जुला के ऐसे ही होता है। तो बाकी का मैं बता दूंगा, मैंने सिंपल से बना लिया, ठीक है। कुछ गलती वलती हो गया तो माफ़ करियो, बाकी सब्सक्राइब कर देना।